आवर फुरुक्ष ए सबी हमें पेड का परियावाची शिब्द है पेड, तारू, विटप, पारप, फुरुक्ष पेड ए सबी परियावाची शिब्द है खुशबू भरे फूल देते हैं हमको नव फूलं की माला और यहां पर और हम लिखेंगे खुशबू और यहां पर हमें विलोम भाशा की बाद है खुशबू का यहां पर विलोम शिब्द और भी लिख सकते हम बदभू यानि खुशबू काद है सुवासना और बदभू काद है दुरुवासना खुशबू भरे फूल देते हैं हमको नव फूलों की माला माला काद है दंडा इसे हम वचन के रूप में लिख सकते हैं माला यहां पर हम इसे बहु अचन के रूप में भाशा की बात में लिख सकते हैं क्यांगी तर्वों के जीवन से हम भी तो कुछ देना सीखें यहां पर और एक देना इसका आणeed है इस पोटम इसका विलूम शिद्ध है लेना इवत देना आते इवत pom लेना इस पोटम और यहां पर और आटर सन्ट आया है हूमं सबी को मालूम है जीवन इसका विलोम शिब्द भी है मारन यानी मृत्यू यहां पर हम आया है मैं बोले तो एक वचन है हम बोले तो यहां पर यह एक वचन है और हम यहां पर बहु वचन है इसको भी हम भाषा की बात के रूप में लिख सकते हैं तो यहां पर देखिए बच्चों इसका अर्द है पतिकों को जलती दोपहर में पेड सदा देते है जाया खुश्बू भरे फूल देते हैं हमको नव फूलों की माला यहां पर नव का अर्द है नया यानि सुगंद कुछ भी हो सकता है माला चारी कर्वों के जीवन से हम भी तो कुछ देना सी के यहां पर इसका तिल्गु का अर्द है पतिक का अर्द है यहां पर हम पहले ही लिख चुके हैं यहां पर पत रास्टा यानि दारी इस रास्ते में कौन चलता है पतिक चलता है पतिक का अध्य यहाँ पर बाटा सारी पतिकों को जलती दुपहर में अगर कोई भी एक पतिक दुपहर के समय चलता जा रहा है तो उसे चल चल कर कही पर भी बैट कर थोड़ा आराम लेने का इच्छा होता है तो वहां कहां जाता है उसे कही भी अपा मुझे कही यहां पर कही भी एक पेड़ दिखा तो कितना अचा लगता उसके नीचे बैठकर मैं विरा आश्चनर विराम लेता हूं ऐसे सोचता है तो पतिकों को जठी दोपे हमें पेड सदा देदे जाया अंटे इसका तिर्भू का आद रहे दारीं उन्द वैले एट्वन्टी ओका बात सारी माद्यान हम पूटा दारीं ना लट्चकुट वैले एट्वन्टी ओका बात सारी एककड़ाई ना ओग चेट्टू गंपिस्ते है हमको नव फूलों की माला तो देखिए बचो हमारे पाटशाला में अनेक पेड़ है उसमें फल देने वाले के पेड़ है और फूल देने वाले के पेड़ भी है उसी प्रकार हमारे घर में भी छोटे-छोटे उपवन होते हैं उपवन का अर्द क्या है बगीचा यानि यहां पर नव फूलों की माला यानि आहां पर खुश्बू जैसे अच्छी सुगंद देने वाले पेड़ों से हमें फूलों की माला गूंद सकते हैं क्योंकि एक चार-पांच फूलों के पेड़ रहे तो हम उसे क्या करते हैं उसके पूल को पूरे निकाल के इकटा करके उ उस माला को हमने हमारे घर में जो भगवान के मूर्ति होती है या उसे चड़ाते हैं भगवान को उस पूलों की माला को हम समर्पन करते हैं त्यागी तरूं के जीवन से हम भी तो कुछ देना सीखे यहां पर औरेक्द बताय गया है त्यागी तरूं के जीवन से हम भी तो हैं यह सैंक हमारे गाउं में अनेग प्रकार के बड़े पेड़ है हमारे का öğ can चोटे चोटे जंगल के जैसे जंगल भी है कि इस जंगल में जो पयड पौदे रहते है इस लिसे वोगी भी नहीं लगाये प्रकृति के रुप में मिले है प्रकृति में जो हमने पाने वाले कुछ संपदा है और नदी है और परवत है और आकाश है और पृत्वी है यहां पर जो इस प्रकृति में जो पेड़ है वो पेड़ हमें बहुत त्याग कर रहा है उसके कुछ डालियां त्याग करता है उसके खुश्बु भरता है और उसके जो लगे हुए मीठे मीठे फल को भी हमें त्याग करता है और उसको जब पेड़ भी सुझ जाता है उसको जो डालियां है उसको हम इन्धन के रूप में उभयो करते हैं इस प्रकार प्रकृत के हर चीज हमें कुछ जैसे नदी है नदी भी हमें त्याग कर रही है उसके पानी जो है उस पानी को हमने उपयो कर रहे है खेती बारी करने के लिए उपयो कर रहे है और घर में जो पामकाज करने के लिए भी उपयो कर रहे है अगर नदी में तालाव प्रकृत की हर चीत जो है वो हमें कुछ ना कुछ उसके मुख्य भागों को हमें त्याग कर दिखा रही है तो बचे यह है इसका अर्ध है ओका बाट सारी दारी हुंडा नट्चुकुन टुएले टपुडू तनों सेद तीरडान की एकड़ेना ओका उरुक्षम हुंदा आच चेतलू मनकी एंटो सुवासन कलिये पूल निश्तवी अट्वशन कलिये पूलैं यो चेतलू तरवात नतुरु वझ्य उखा धुड वहानर्म त्यागवाने ध्यागम्निक विंडेगी ुट्वथे विच्वानुम् नहीं अदार तो अन्मू की कर दस्ट में तिन प्रेश्न पिती अगर कोई तीन प्रेश्न से चाल कि पैंना कि तो यहां परिया है वह सब्सक्राहिÓ तो इसका उत्तीता है हमें पहला प्रश्न का उत्र क्या है पूल हमें क्या देते हैं